अगर आपके गाल पिचके हुए हैं, बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं, आप लोगों के सामने शर्मिंदा होना पड़ता है, तो बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो, वज़न बढ़ाने का घरेलू नुस्खा। बहुत ही अच्छी ड्रिंक है, ऐसी चीज़ें हैं जो आपको आसानी से मिल जाएगी और इतनी कमाल की रेमेडी है कि जो वाकई असरदार है। इसे आप डेली लीजिए और एक हफ्ते में आपको अपना बढ़ा हुआ वज़न नज़र आने लगेगा, इस बात की गारंटी है। आइए देखते हैं इस ड्रिंक को कैसे बनाते हैं। आज की वीडियो शुरू करते हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा geetakinnu recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, दूसरों के साथ शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे मैंने ले लिया है केला, और केला जो होता है वज़न बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। आपने बहुत सारी ड्रिंक ट्राई की होगी, बनाना शेक ट्राई किया होगा, पर जो तरीका आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कभी आपने इस तरीके से शेक नहीं बनाया होगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। मेरा तरीका जो होता है हमेशा मैं बिल्कुल अलग और नई रेसिपी लेकर आती हूँ। बहुत बार आपने बनाना शेक बहुत सारी वीडियोस में देखा भी होगा, ट्राई भी किया होगा, आपको कोई रिज़ल्ट नहीं मिला होगा, पर इस शेक को पीने के बाद आपको जाहिर सी बात है बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। यहाँ पे मैंने दो केले लिए हैं, इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। दूसरी चीज़ जो मैं यहाँ पे ले रही हूँ वो है खजूर, और खजूर भी वज़न बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो यहाँ पे आपको जो खजूर लेना है वो बिना चीनी वाला लेना है, क्योंकि मार्केट में ना चाशनी वाले खजूर भी मिलते हैं, वो बिल्कुल भी हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते हैं। अच्छी क्वालिटी का खजूर लेंगे तो बहुत ही सॉफ्ट होता है और इसमें बिल्कुल भी चीनी नहीं होती है, नेचुरल शुगर होती है और ये शुगर पेशेंट भी यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो यहाँ पे क्या करना है, इस तरह से इसे तोड़ के इसके बीज को निकाल लेना है। मैं यहाँ पे एक बड़ा गिलास शेक बनाने वाली हूँ और इस तरह से पूरे जो खजूर हैं इसे छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लेंगे और इसके बीज निकाल लेंगे। आप चाहे तो इन्हें छोटे-छोटे पीसेस में कट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे खजूर रेडी हो गए हैं। अब इसे रखते हैं साइड में। कुछ ड्राई फ्रूट्स लेंगे हम। जो बादाम होता है, बादाम में बहुत सारा कैल्शियम होता है और बहुत सारे विटामिन्स होते हैं, तो ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है वज़न बढ़ाने के लिए। तो यहाँ पे थोड़े से बादाम मैंने लिए हैं, ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। और अब जो नेक्स्ट चीज़ मैं यहाँ पे ले रही हूँ वो है काजू। और जो काजू होता है ना, काजू भी बहुत ही अच्छा होता है, वज़न बढ़ाने में मदद करता है।
तो यहाँ पे थोड़े से मैंने काजू ले लिए हैं और आप चाहे तो अखरोट भी ले सकते हैं, वो भी वज़न बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो अभी मेरे पास अखरोट नहीं था इसलिए मैंने नहीं लिया है। तो आप इसमें किशमिश भी डाल सकते हैं, काजू बादाम तो मैंने डाल ही लिया, तो और भी ड्राई फ्रूट्स अपने मनपसंद डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पे ब्लेंडिंग जार लेंगे और इसके अंदर मैं एक गिलास दूध डाल रही हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा मलाई वाला दूध है। आपको फुल फैट मिल्क लेना है, टोन्ड बिल्कुल भी नहीं लेना है। अगर फुल फैट मिल्क लेंगे या भैंस का दूध लेंगे तो आपका वज़न जल्दी बढ़ेगा। अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है खजूर। यहाँ पे मैंने ऐसे ही डाल दिया, आप छोटे छोटे पीसेस में ग्राइंड करके भी डाल सकते हैं। पाँच बादाम मैं डाल रही हूँ, ज़्यादा बादाम नहीं डालेंगे। आप चाहे अगर आपको पसंद है तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। चार पाँच मैं काजू डाल रही हूँ और अखरोट लिए हैं तो अखरोट डाल दीजिएगा, किशमिश ली है किशमिश भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे ये जो केला हमने काट के रखा था ये केला भी ऐड कर देंगे। और अब जो मेन चीज़ मैं इसमें डालने वाली हूँ वो बहुत ही कमाल का काम करती है, वो है पीनट बटर। जो पीनट बटर होता है ये वज़न बढ़ाने में और घटाने में दोनों में ही मदद करता है। बस इसे सही तरीके से इस्तेमाल कैसे करना है वो लोगों को नहीं पता होता है। ये आज मैं जो रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये वज़न बढ़ाने की रेसिपी है। घटाने के लिए कैसे पीनट बटर को यूज़ करते हैं वो तरीका भी मैं किसी दिन आपको वीडियो में शेयर करूँगी अगर आप वज़न घट तो यहाँ पे पीनट बटर जो यूज़ करना है किसी भी अच्छी कंपनी का यूज़ करिएगा, उससे अच्छा रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि बहुत मिलावटी भी आते हैं। मैंने एक बार ट्राई किया था, उसमें बहुत सारा ऑयल था, जबकि इतना ऑयल होता नहीं है इसके अंदर। अब नेक्स्ट चीज़ जो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ वो है शहद। और शहद भी ना वज़न बढ़ाने और घटाने दोनों में मदद करता है, बस इसका तरीका अलग-अलग होता है। तो यहाँ पे आज हम वज़न बढ़ाने वाली ड्रिंक बना रहे हैं, तो यहाँ पे मैंने इसे दो चम्मच डाल दिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब क्या करना है, इस ब्लेंडिंग जार को हम इसमें ग्राइंड करने वाले हैं और इसे एकदम बारीक ग्राइंड करेंगे ताकि जब हम इसे पिए तो हमें अच्छा टेस्ट आए, बार-बार मुंह में चीज़ें ना आए जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती हैं। इसे मैंने एकदम स्मूथली ग्राइंड कर लिया है और मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए एकदम बढ़िया हमारा शेक तैयार हो गया है। इसमें कुछ ना खजूर के पीसेस मिलेंगे, क्योंकि जो खजूर होता है ना वो जल्दी पिसता नहीं है, तो कुछ तो पिस गया है, कुछ साबुत रह गया है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब आप इस शेक को पिएंगे ना तो खजूर को खा लीजिएगा, बाकी शेक पी लीजिएगा, ठीक है। तो ये बड़ा गिलास मैंने यहाँ पे तैयार किया है। इस तरह से आपको एक बड़ा गिलास ही पीना है।
कैसे पीना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना बड़ा मैंने गिलास लिया है। छोटा गिलास नहीं लेना है, आपको बड़ा ही गिलास लेना है। और इसे एक दिन में दो से तीन बार आप पी सकते हैं। अगर आपको ये आसानी से सूट कर रहा है, डाइजेस्ट हो रहा है, तो आप इसे दो तीन बार ले सकते हैं। अगर आपको लगता है कि नहीं, कुछ दिक्कत हो रही है, तो सिर्फ एक गिलास इसे ब्रेकफास्ट में लीजिएगा एक्सरसाइज करने के बाद। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे एक्सरसाइज, वाकई एक्सरसाइज आपको ज़रूर करनी पड़ेगी। एक्सरसाइज करने से आपकी नसें खुलती हैं, आपको जब मेहनत करते हैं तो आपको भूख लगती है, जब भूख लगती है तो आप खाते हैं और जब खाते हैं तो वज़न बढ़ता है। बिना भूख के जब खाएंगे तो आपका वज़न बिल्कुल नहीं बढ़ेगा, इसलिए थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करना ज़रूरी है। तभी ये जो चीज़ आप लेंगे, ये शेक जब लेंगे तो ये आपका अच्छे से डाइजेस्ट भी होगा और अपना काम भी करेगा, आपका वज़न भी बढ़ेगा। तो इस ड्रिंक को एक बार ट्राई करके देखिए, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है, बहुत ही काम की है। इस तरह के और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आज का वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर करिएगा ताकि जिसको इसकी ज़रूरत है उसको ये रेमेडी मिल सके और वो इसे यूज़ कर सके। फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ। Till then good bye.